देखो स्टूडेंट्स, बहुत ध्यान से सुनेंगे अपन। भाई हमने एक और हेडिंग डाला, रूल्स फॉर रोटेशंस और मूवमेंट। हम रोटेशन चाहते हैं, मूवमेंट चाहते हैं, लेकिन हमारा कंपाउंड चेंज ना हो। हमारा कंपाउंड तभी चेंज होता है जब कोई बॉन्ड टूटे। नॉर्मल रोटेशन से कोई कंपाउंड चेंज नहीं होता। मेरा पहला पॉइंट, पहला पॉइंट क्या है? सिग्मा बॉन्ड रोटेशन से कंपाउंड में कोई चेंजेज नहीं होता। बॉन्ड टूट के अगर लग रहा है कहीं और, तब आपका चेंज हो सकता है, ठीक है। तो पहला पॉइंट आपका क्या है, फर्स्ट पॉइंट जो बन रहा है वो ये है, सिग्मा बॉन्ड रोटेशन से, मैं हिंदी में लिख रहा हूं, से कंपाउंड सेम रहेगा, कंपाउंड सेम रहेगा, यानी कि our compound remain same by rotations of sigma bond. Easily है, कोई बहुत ज्यादा टफ नहीं है हमारा, यानी कि हमारा सिग्मा बॉन्ड रोटेशन से कंपाउंड में कोई चेंजेस नहीं है। तो आपका कोई भी कंपाउंड है, आप इसको ऐसे घुमाएंगे तो कोई चेंजेस नहीं होगा। यानी अगर आप इसको देखते हैं, ये आपके पास व्हाइट है, ये आपके पास पिंक है, ठीक है, व्हाइट पिंक दिख गया। सॉलिड कहाँ है आपका? ग्रीन, और ब्लू आपका ये रहा। आपको मैंने कहा किसी भी एक को पकड़ के सिग्मा बॉन्ड घुमा रहा हूं, इन दोनों के बीच में सिग्मा है, ये कार्बन, ये व्हाइट, ये घुमाया, ऐसे कर दिया। जैसे ऐसे करूंगा तो ये पिंक यहां चला गया, व्हाइट एक को होल्ड करना पड़ेगा तभी तो घुमा पाओगे बॉन्ड। तो पिंक जो हमारा पहले इधर था, आ, एक मिनट, हम पिंक को व्हाइट हमारे पास ये था, हमने पहले पिंक हमारे पास ये था, प्लेन में दिख रहा था, अब मैंने उठा के इसको ऐसे लिख दिया, पीछे की तरफ भी ला सकता हूँ, आगे की तरफ भी ला सकता हूँ, और ब्लू को अपने इसमें लिया है तो कोई दिक्कत नहीं। तो डैश वाला ब्लू में आ गया, ये वाला जो डैश में था पीछे की तरफ था वो इधर आ गया, तो जो सॉलिड वाला होगा वो पीछे चला जाएगा, सही है। और ये क्या हो जाएगा हमारा पिंक। तो आपका रोटेशन क्या, आप किस किस तरह से रोटेट कर सकते हो? आप इस बॉन्ड के अकॉर्डिंग रोटेट कर सकते हो, हाँ, इसमें कर सकते हो, हाँ, किसी में भी कर सकते हो, लेकिन इन दोनों में दिखाई देना बहुत आसान होता है। इसमें अगर आप इसको पकड़ के ऐसे रोटेट करोगे तो लगेगा ये इधर आएगा तो ये ऊपर जाएगा, व्हाइट ग्रीन की जगह आ जाएगा, ग्रीन ब्लू की जगह आ जाएगा, ब्लू व्हाइट की जगह आ जाएगा। तो इस तरह के रोटेशन से कोई फर्क आपके कंपाउंड में नहीं मिलेगा, वही मिलेगा, आइडेंटिकल कंपाउंड है, कोई चेंजेस नहीं है। इसी का ये बन गया, और इसी से ये बन जाएगा आपके पास। कैसे बनेगा? व्हाइट को पकड़ रखा है आपने, आपने एक बार और घुमा दिया, ग्रीन यहाँ आ गया, सॉलिड कहाँ जाएगा? सॉलिड में पहले पिंक था, अब ब्लू हो गया, और डैश में पहले ग्रीन था, अब पिंक हो गया। सही है। तो इसका मतलब आपने इसको इस जगह दो बार घुमाया या एक बार पीछे ले जाओ, बात एक ही है। दो बार ऐसे घुमाना और एक बार ऐसे ले जाना, बात एक ही है। सही है, क्लियर है कंसेप्ट। तो हमारे पास ये तो डायरेक्ट सॉलिड डैश के अंदर रोटेशंस का जो इफेक्ट दिख रहा है वो मैंने ले लिया। लेकिन अगर मैं फिशर की बात करता हूं, किसकी बात करता हूं, किसकी बात करता हूं? फिशर की। तो अगर मैं फिशर की बात करता हूं तो फिशर के लिए मेरे पास एक ही रूल है। जैसे मैंने मान लिया ए बी सी डी या एक्स वाई ले लेता हूं, समझना बहुत इजीली है। अगर आप ऐसे रोटेट करते हो, कैसे रोटेट करते हो? एक को होल्ड कर दिया, ए को, और इसको कितना ही घुमा लो, फिर तो आप कितना ही घुमा लो, कितना घुमा लेगा मतलब एक को पकड़ रखा है, ये आपने पकड़ने का साइन हो गया है, इसको पकड़ लिया और वाई को यहां ले गए और बी यहां आ जाएगा और एक्स यहां आ जाएगा। क्या ये सही है? हाँ सही है, कोई दिक्कत नहीं है, वही रहेगा, आइडेंटिकल होगा। आपने इसको पकड़ लिया, इसको घुमाया तो वाई नीचे आ गया, ये इधर गया, ये इधर गया, सही है। अगर आप, हाँ नहीं, ये हमारा थ्री डी में तो है ही नहीं, ये तो थ्री डी को टू डी में पकड़ रखा है, अपन को दिख नहीं रहा है ना, तो आप ऐसे पकड़ के इसको नीचे, इसको ऊपर, इसको नीचे, इधर ले गए, तो कोई दिक्कत नहीं है। आप उल्टा ले जाओ तो भी कोई दिक्कत नहीं है। एक को पकड़ रखा है आपने, किसी भी एक को पकड़ के घुमाओगे, इसको पकड़ के इधर ले गए तो वाई इधर आ जाएगा, एक्स नीचे आ जाएगा और बी ऊपर आ जाएगा, यहां आ जाएगा, तो भी सही है। बोलो यस और नो, क्लियर है कंसेप्ट, यस और नो? लेकिन ध्यान रखना, अगर आपने 90 डिग्री पे घुमाया तो आप गलत है, आप पूरी तरह से गलत है। 90 डिग्री पे घुमाते ही कैसे? 90 पे अगर आपने घुमाया सिर्फ 90 में, तो आपका क्या हो जाएगा, ये वाई नीचे आ जाएगा, पूरा घुमाया 90 डिग्री पे, कंप्लीट मॉलिक्यूल, एक को पकड़ के नहीं, कंप्लीट मॉलिक्यूल अगर आपने 90 डिग्री में घुमाया तो ये वाई इधर आ जाएगा, बी इधर चला जाएगा, एक्स इधर चला जाएगा, ए इधर आ जाएगा। गलत है आप, आपको वो कंपाउंड नहीं मिलेगा, अब आपको दूसरा कंपाउंड मिलेगा। आपने क्या करा, ए इधर आया, बिल्कुल है, वाई नीचे आ गया, सही है, बी ऊपर चला गया, सही है, एक्स इधर चला गया, ये गलत है। लेकिन अगर आपने 180 डिग्री पे घुमाया तो फिर सही है, 90 पे गलत, 180 पे सही, 270 पे गलत, 360 पे सही है। तो 90 डिग्री पे अगर आपने घुमा दिया, सॉरी 180 डिग्री पे घुमाया तो क्या हो जाएगा, ए नीचे आ जाएगा, बी ऊपर आ जाएगा, वाई इस तरफ आ जाएगा, एक्स इस तरफ आ जाएगा। 60, बिल्कुल सही है, बोलो यस और नो, तो बी सही है आप। तो आप 90 डिग्री पे नहीं घुमा सकते, 270 पे नहीं घुमा सकते, 180 पे घुमा सकते हो, 360 पे घुमा सकते हो, 360 पे, यानी कि एक को पकड़ के तो आप कितना ही घुमा लो। अगर एक को पकड़ के आपने घुमाया तो फिर तो आप मर्जी पड़े कितना ही घुमाओ। समझ में आ रही है बात? लेकिन एक को पकड़ के आप जितना भी घुमाओ तो ध्यान देने वाली बात यह है कि आपने अगर इसको पकड़ के कितना ही घुमाया आपने कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दो को पकड़ के इन दोनों को आपस में घुमा दिया तो फिर गलत है। दो को पकड़ के घुमाते ही आपको गलत है, जो भी मिलेगा वो अपोजिट मिलेगा। दो को नहीं पकड़ सकते आप, दो को पकड़ने के बाद आप इनको घुमा ही नहीं सकते एक्चुअल में। सोचो घुमा सकते हो क्या? एक को पकड़ के तो घुमा सकते हो, दो को पकड़ के आप घुमा के दिखाओ, देखो आपस में घुमा पाओगे क्या? नहीं ना। तो वही मैं कहना चाह रहा हूं, अगर दो को पकड़ के आप इन दोनों की पोजीशन चेंज करना चाहते हो तो आपको बॉन्ड तोड़ना पड़ेगा, और वो तो मैं चाहता ही नहीं हूं। पूरी तरह से तोड़े बगैर आप नहीं जा सकते उधर। समझ में आ रहा? बॉन्ड तोड़ते ही आपको दूसरा कंपाउंड मिलेगा, यानी आइसोमर मिलेगा। समझ में आया? तो अगर आपने ऐसे करा कुछ, दो को पकड़ लिया, दो को पकड़ लिया, यानी कि टू को होल्ड कर दिया आपने, किसको इसको पकड़ा, दो को, ए को और वाई को, और इन दोनों को चेंज कर दिया बी और एक्स, तो आप गलत हैं। समझ में आ रहा है? तो आप कब सही है कब गलत है आपको आइडिया हो गया आई थिंक। अब एक को पकड़ के कितना ही घुमाए कोई मैं मना नहीं करूंगा, सीक्वेंस में घुमाए।